नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी अकबर बीरबल की कहानी सबसे बड़ा हत्यार बादशा अकबर कामकाज के अलावा भी कई चीजों के बारे में बीरबल से बातचीत किया करते थे ऐसे ही बैठे बैठे एक दिन बादशा ने बीरबल से पूछा कि इस दुनिया में सबसे बड़ा हत्यार तुम्हारे हिसाब से कौन सा होता है इस बात के जबाब में बीरबल ने कहा कि संसार में आत्म विश्वास से बड़ा हत्यार कुछ और नहीं हो सकता है ये बात अकबर की समझ में नहीं आए लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा उनके मन में हुआ की समय आने पर इस बात की परक्ट की जाएगी कुछ दिनों बाद राजय में एक हाथी बेकाबू हो गया पता करने पर समझ आया कि वो पागल हो गया है उसे कर्मचारियों ने जंजीरों से जकर लिया था इसकी खबर जैसे ही बादशा को पहुँची तो उन्होंने सीधे महावत से कहा कि जब भी तुम्हें बीरबल आता दिखे तो हाथी की जंजीरों को खेल देना ये सुनकर महावत हैरान हो गया लेकिन बादशा का आदेश था इसलिए सिर जुका कर चला गया अब अकबर ने बीरबल को महावत के पास जाने के लिए कहा महावत ने भी बादशा के आदेश का पालन करते हुए बीरबल को आते देख हाथी को जंजीरों से मुक्त कर दिया बीरबल को इस बात की खबर नहीं थी इसलिए वो आराम से चल रहे थे तब ही उनकी नजर चिंधरते हुए हाथी पर पड़ी जैसे ही उन्होंने देखा की हाथी उनकी ही तरफ आ रहा है वो कुछ समझ नहीं पाए कुछ ही देर में उनके दिमाग में हुआ कि बादशा ने मेरी आत्मिश्वास वाली बात को परकने के लिए ही इस हाथी को मेरे पीछे छोड़ने का आदेश दिया होगा अब बीरबल इधर उधर भागने की सोच रहे थे लेकिन असा कुछ हो नहीं पाया सामने से हाथी आ रहा था और अगल बगल में भाग कर जाने की जगह नहीं थी इतने में हाथी बीरबल के काफी करीब पहुँच गया तब ही बीरबल ने सामने एक कुट्टे को देखा और उसे टांगों से पकड़ कर हाथी की तरफ फिक दिया कुट्टे चीखते हुए हाथी से तक्राया उसकी ऐसी चीखे सुनकर हाथी वापस उल्टी दिशा में भागने लगा कुछी देर में इस बारे में बादशा अकबर को पता चला तब जाकर उन्होंने माना कि आत्विश्वासी मनुश्य का सबसे बड़ा हत्यार है कहानी से सीख हर किसी की बात पर यूँ ही भरोसा नहीं कर लेना चाहिए बात की जाच और परक करना जरूरी है दूसरी सीखिया है कि इनसान समय से पहले उम्मीद न छोड़े तो परेशानी से बाहर निकला जा सकता है धन्यवाद दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपनी राइ कॉमेंट बॉक्स में लिखें